तो दोस्तों विदाउट वेस्टिंग टाइम सबसे पहले स्टॉक के बारे में बात करते हैं, वो है jubilant फूड। आज के दिन अगर आप देखेंगे तो लगभग साढ़े सात परसेंटेज की स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिली और वॉल्यूम जो है यहाँ पे आप देखेंगे बहुत ज़्यादा शानदार हमें देखने को मिल रहे हैं। गिरावट के पीछे के अगर रीजन की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Jubilant FoodWorks fails to cheer analyst about growth despite good quarter two score. तो यहाँ पे कंपनी ने क्वार्टर टू में रिजल्ट अच्छे पोस्ट किए हैं। बाकी आप और भी यहाँ पे न्यूज़ देख सकते हैं, stable growth in challenging condition. Other than that आप देख सकते हैं क्वार्टर टू में 9.7 परसेंटेज कंपनी का प्रॉफिट अप रहा है। ऑल दो कंपनी के क्वार्टरली नंबर को हमने डिटेल में अपनी वीडियो में डिस्कस किया है, लेकिन इसके बावजूद जो है तो हमें इसके स्टॉक प्राइस में गिरावट देखने को मिली। उसके कई रीज़न हैं, मैं बारी बारी से रीज़न को गिना देता हूं। सबसे पहले तो हम बात करें, अगर हम देवयानी इंटरनेशनल लिमिटेड और सफायर फूड्स के बारे में बात करें तो उन दोनों ही कंपनियों ने ज़्यादा ग्रोथ यहाँ पे पोस्ट की है कंपेयर अगर हम करते हैं jubilant फूड की। दूसरी अगर हम बात करें तो यहाँ पे मार्जिन का एक प्रेशर हमें देखने को मिला, कंपनी के मार्जिन जो है तो वो डिक्लाइन किए हैं, जिसकी वजह से ये स्टॉक अंडर प्रेशर रहा है। और तीसरी अगर हम बात करें तो लाइक फॉर लाइक जो ग्रोथ थी वो यहाँ पे जो है तो एस्टिमेट के हिसाब से ऑल्दो इन द लाइन देखने को मिली है, लेकिन अगर प्रीवियस क्वार्टर से कंपेयर करेंगे तो लाइक फॉर लाइक ग्रोथ जो है तो यहाँ पे हमें कम देखने को मिली है, जिसकी वजह से स्टॉक जो है तो अंडर प्रेशर हमें देखने को मिला है। लेकिन यहाँ पे रियलिटी क्या है, रियलिटी मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ता जा रहा है, तो इसकी वजह से कंपनी जो है तो अपने प्राइस को इंक्रीज कर रही है, लेकिन ये जो गैप है ये धीरे-धीरे कम होता जा रहा है। लेकिन दोस्तों इन्फ्लेशन हमेशा जो है बढ़ते बढ़ते आपको कभी 80% या 90% पर जाता हुआ नहीं देखने को मिलेगा। बहुत से बहुत गया तो ये 10% होगा, क्योंकि यहाँ पे आरबीआई वगैरह जो हैं वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए जो नेसेसरी स्टेप्स हैं वो वहाँ पे ले रहे हैं। तो इन्फ्लेशन ज़्यादा दिन आपको बढ़ता हुआ नहीं देखने को मिलेगा, एक दिन आएगा कि वो कंट्रोल हो जाएगा। कंपनी अपने रॉ मटेरियल के प्राइस को भी इंक्रीज कर रही है, एक दिन आएगा कि कंपनी वहां पे स्टॉप हो जाएगी, रॉ मटेरियल के प्राइस को इंक्रीज करना बंद कर देगी। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आप देखेंगे इन्फ्लेशन जो है नीचे भी आता है, लेकिन यहाँ पे आपको जो इनके प्राइस हैं वो नीचे आते हुए ज़रूरी नहीं है कि देखने को मिलेंगे। और तब वहाँ पे कंपनी के आपको मार्जिन जो है इंक्रीज होते हुए देखने को मिलेंगे, वहाँ पे ग्रोथ जो है कंपनी को बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। तो शॉर्ट टर्म में डेफिनेटली चैलेंज है जब तक कि इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, तो इसी वजह से जो है तो कंपनी के हमें यहाँ पे जो नंबर्स हैं उतनी ज़्यादा ग्रोथ हमें देखने को नहीं मिली है। रेवेन्यू 16% से अप थे, प्रॉफिट जो है तो लगभग 9.2% से अप थे। मेरे हिसाब से कंपनी के नंबर काफ़ी अच्छे थे, लेकिन अगर नंबर अच्छे थे तो स्टॉक में गिरावट क्यों हुई, तो उसका रीज़न आप यहाँ पे देख लीजिए। यहाँ पे गिरावट के जो रीज़न है, एक और यहाँ पे रीज़न है jubilant फूड का। यहाँ पे आप देख रहे हैं ट्रेडेड क्वांटिटी अगर आप देखेंगे तो एक करोड़ सैंतीस लाख है, और अगर डिलीवरी की बात करेंगे तो 64 लाख की यहाँ पे डिलीवरी है, 46%। तो यहाँ पे 46% लोगों ने स्टॉक में डिलीवरी उठाई है। अब होता क्या है कि स्टॉक जो है नीचे से लगभग ये तो गिरावट के बाद अभी 25 परसेंटेज का अपसाइड दिखा रहा है, अदरवाइज स्टॉक लगभग 35 परसेंटेज के अराउंड जो है अपने बॉटम से रिकवर कर गया था। और ऐसे में जब ग्रोथ उतनी ज़्यादा स्टेबल, स्टेबल तो थी लेकिन बहुत ज़्यादा हमें जब नहीं देखने को मिलती है तो जो लोग नीचे के भाव में, जैसे आज के भी दिन लोगों ने एंट्री की है स्टॉक में, डिलीवरी उठाई है 46 परसेंटेज की डिलीवरी, कम डिलीवरी नहीं है इतने बड़े वॉल्यूम के साथ में। तो ऐसे ही लोग क्या करते हैं कि जब स्टॉक फिर से 600 जाता है, 650 जाता है, तो ये वही लोग होते हैं जिनने स्टॉक प्राइस को नीचे के रेट पे लिया होता है और वहाँ थोड़े से अभी चूंकि नियर टर्म में चैलेंजेस देखने को मिलते हैं तो शॉर्ट टर्म में वो प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। स्टॉक के अगर हम बॉटम की बात करें तो साढ़े चार सौ तक स्टॉक गया था। तो जिन लोगों ने साढ़े चार सौ, पाँच सौ में भी स्टॉक को लिया होगा तो डेफिनेटली वो सिक्स हंड्रेड पर पे अपने शॉर्ट टर्म के हिसाब से जो भी उनकी प्लानिंग रही हो, जो भी उनका फाइनेंशियल गोल रहा हो, उस हिसाब से वो अपने गोल को फुलफिल करते हुए प्रॉफिट बुकिंग किए हैं। लेकिन दोस्तों ये कंपनी जो है ये आज की नहीं है, ये कई सालों से कंपनी है और आगे भी जिस तरीके का यहाँ पे कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड चल रहा है, ग्रोथ का रिकॉर्ड चल रहा है, जिस तरीके से एक्सपेंशन देखने को मिल रहा है, तो आगे के 10 से 15 सालों में भी ये कंपनी रहेगी। और अगर आप लॉन्ग टर्म में यहाँ पे कंपनी के चार्ट को देखेंगे तो मल्टी यहाँ पे बैगर जो है तो रिटर्न जो है इस स्टॉक ने दिए हैं। आप देखिए कभी जो है तो सौ रुपये का भी होता था, उस समय पर भी लोग प्रॉफिट बुकिंग करते थे। आप देखेंगे बड़े-बड़े करेक्शन आए हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी ने अच्छे ही रिटर्न बना के दिए हैं, क्योंकि कंपनी के सेल्स में ग्रोथ हुई है, कंपनी के बिजनेस में एक्सपेंशन हुआ है और कंपनी की अर्निंग विजिबिलिटी इंप्रूव हुई है। स्टॉक में अगर एंट्री की अगर मैं बात करूं, एवरेजिंग की बात करूं, डेफिनेटली 550 के लेवल से आप स्टार्ट कर सकते हैं। हो सकता है इस लेवल को टच करता हुआ देखने को मिले, यहाँ पे एक सपोर्ट है और हर एक 50 के गिरावट पर आप चाहें तो इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। अगले स्टॉक की बात करें बर्जर पेंट, यहाँ पे भी इस स्टॉक में हमें आज के दिन मोर देन फाइव परसेंटेज का डाउनफॉल देखने को मिला, ऑल्दो बाद में छोटी मोटी रिकवरी भी देखने को मिली है। अब बात करें इस स्टॉक की तो इसके आने वाले हैं कल के दिन क्वार्टर टू के नंबर। तो यहाँ पे ये जो गिरावट है ये दो चीजें बता रही हैं, या तो इसमें किसी के पास इनसाइडर न्यूज आ गई है कि कंपनी के रिजल्ट खराब है, इस वजह से इस स्टॉक में गिरावट हुई है, या फिर कुछ लोग जो हैं वो यहाँ पे रिस्क नहीं लेना चाहते, कल का वेट नहीं करना चाहते हैं कि कंपनी के नंबर कैसे आएंगे, हो सकता है ऊपर नीचे कुछ भी हो जाए, क्या पता उनने यहाँ इस लेवल में एंट्री ली हो या फिर हो सकता है इस लेवल में एंट्री ली हो, तो उनने अपना यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर लिया है। स्टॉक के अगर हम पी की बात करें तो 60 का चल रहा है और अगर ऑल टाइम हाई से आप देखेंगे तो 27% के करेक्शन पर अवेलेबल है। हालांकि बॉटम से ये बहुत ज़्यादा दूर स्टॉक नहीं दिखाई पड़ता है। ऑल टाइम हाई अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 813 का आपको देखने को मिलेगा। वैल्यूएशन 5 ईयर के पॉइंट बेसिस पॉइंट पे अगर आप हम बात करें तो आप देख सकते हैं वैल्यूएशन कंफर्ट है। जितने वैल्यूएशन कोविड के पहले चला करते थे कुछ उन्हीं लेवल पर जो है तो स्टॉक ट्रेड कर रहा है। इनफैक्ट कोविड के बाद से अगर आप बात करेंगे तो ये अब तक के इसके सबसे लोवेस्ट वैल्यूएशन हमें देखने को मिल रहे हैं। कंपनी की सेल्स काफ़ी अच्छी है। अगर आप क्वार्टरली सेल्स भी देखें तो पिछले क्वार्टर में कंपनी ने हाईएस्ट एवर अपने सेल्स पोस्ट किए थे।
और यहाँ पे आप देखेंगे प्रॉफिट में भी आपको जो है तो अच्छा नंबर देखने को मिलेगा। हालांकि यहाँ पे दिवाली वगैरह का फैक्टर इन अभी इन सेल्स में नहीं है, तो सीजनल अगर हम बात करें फेस्टिव सीजन के हिसाब से, वेडिंग सीजन के हिसाब से, तो वो इम्पैक्ट आना बाकी है। और हो सकता है कि आगे के कुछ क्वार्टर में, या तो इस क्वार्टर में या तो नेक्स्ट क्वार्टर में कंपनी अपने हाईएस्ट एवर सेल्स एक बार फिर से पोस्ट कर दे। बाकी यहाँ पे अगर आप सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ की बात करेंगे, दोनों ही डबल डिजिट में देखने को मिलती है। स्टॉक प्राइस का सीएजीआर भी काफ़ी अच्छा है और रिटर्न ऑन इक्विटी आप देखेंगे वो भी काफ़ी अच्छे आपको इस स्टॉक में देखने को मिलते हैं। अगेन यहाँ पे इतने बड़े वॉल्यूम में यहाँ पे ट्रेड हुई है, प्रॉफिट बुकिंग हुई है, फिर भी आप देखेंगे 41% की यहाँ पे लोगों ने स्टॉक में डिलीवरी ली, ले ली है, डिस्पाइट कि यहाँ पे कल कंपनी के क्वार्टर टू के नंबर आने वाले हैं। वेल, यहाँ पे आप इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, देखिए फ्रेश एंट्री या फिर एवरेज के बारे में अगर बात करें, अभी तक अगर आपने कुछ नहीं किया है तो आप कुछ ही मत करिए। कल कंपनी का क्वार्टर टू का नंबर देख लीजिए, बहुत से बहुत क्या होगा 4-5% और बढ़ जाएगा, तो आप इस लेवल पर एंट्री ले लेंगे अगर स्टॉक, अगर रिजल्ट बहुत अच्छे आए तो। अदरवाइज जो है तो एक बार फिर से अपना कंपनी जो है तो यहाँ पे फ्रेश न्यू 52 वीक लो लगाएगी अगर कंपनी के यहाँ पे नंबर अच्छे नहीं आएंगे तो। तो दोनों ही सूरतों में आपको यहाँ पे विन विन की सिचुएशन रहेगी, क्योंकि अगर नंबर अच्छे आएंगे तो उसके बाद आपको तेजी भी देखने को मिल जाएगी, और अगर नंबर खराब आएंगे तो एक अच्छे वैल्यूएशन पर आपको एक अच्छा स्टॉक जो है अच्छे करेक्शन के साथ जो है तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देगा। आप लॉन्ग टर्म के लिए चाहें या फिर पोजिशनल के हिसाब से भी चाहें तो इसमें एंट्री लेने के बारे में विचार कर सकेंगे। बात करते हैं यहाँ पे अगली कंपनी indigo paints. तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसका जो लो था वो 1331 था, यहीं पे ओपन हुआ था क्योंकि इस पे एक ट्रेड, अ, ब्लॉक डील हमें देखने को मिली थी, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। उसके बाद से इस स्टॉक में हमें जो है तो रिकवरी देखने को मिली है। बाकी अगर कल के प्राइस के हिसाब से बात किया जाए तो इस स्टॉक में आज चार परसेंटेज की गिरावट देखने को मिली। गिरावट के पीछे का आप यहाँ पे रीजन देख सकते हैं, ब्लॉक डील आज यहाँ पे होनी थी। कल इसका न्यूज़ जो है तो मैंने अपने टेलीग्राम चैनल में भी शेयर कर दिया था कि ये एक ब्लॉक डील आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिक्विया जो कि 3.3% का इक्विटी यहाँ पे इन्होंने अपना सेल करने का डिसाइड किया था और जिसका जो फ्लोर प्राइस था वो था तेरह सौ पंद्रह रुपये पर शेयर। कंपनी आप यहाँ पे देख सकते हैं स्मॉल कैप की कंपनी है। वैल्यूएशन जो है आपको बर्जर पेंट जैसे ही यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ऑल टाइम हाई से अगर आप देखेंगे तो लगभग 40% ये स्टॉक टूट चुका है और बॉटम से अगर आप देखेंगे तो सिर्फ सात परसेंटेज की ऊंचाई पर हमें देखने को मिलता है। कंपनी के अगर यहाँ पे क्वार्टरली सेल्स की बात करें तो यहाँ पे नंबर अच्छे हैं, कंपनी जो है तो ग्रोथ दिखा रही है। आप देख सकते हैं 243 करोड़ रुपए के इस बार हमें सेल्स देखने को मिले और प्रॉफिटेबल है कंपनी, हालांकि छोटा मोटा यहाँ पे कंपनी प्रॉफिट जनरेट करती है। अब देखिए कंपनी के जब नंबर आए थे तो काफ़ी अच्छे नंबर आए थे और मार्केट ने यहाँ पे चीयर भी किया था। आप देख सकते हैं शानदार वॉल्यूम के साथ इस स्टॉक में हमें तेजी देखने को मिली। लेकिन वही होता है, किसी को नंबर अच्छे लगते हैं तो किसी को वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करना ज़्यादा अच्छा लगता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक बड़े वॉल्यूम के साथ हमें आज के दिन यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। कंपनी ने आज फ्रेश नया 52 वीक लो लगाया है, ऑल्दो इसके पहले कंपनी का लगभग थर्टीन के अराउंड यहाँ पे नया पुराना 52 वीक लो था। हालांकि जो क्लोजिंग है वो अपने सपोर्ट के ही पास में है। अब देखना यहाँ पे बनता है कि किस तरीके से स्टॉक ट्रेड करता है। अगर यहाँ पे एक ये बेस बनाने की कोशिश करता है इन लेवल्स के ही पास में 1400 के अराउंड पर, तो यहाँ पे अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं, इस बिजनेस में पसंद है तो स्मॉल कैप की कंपनी है, छोटे मोटे रिस्क के ही हिसाब से इसमें आप जो है तो एंट्री लें। अदरवाइज अभी एक लेटेस्ट मैंने वीडियो बनाया है किस तरीके के यहाँ पे आपको जो है तो प्रिंस पाइप के नंबर देखने को मिले। तो देखिए स्मॉल कैप की कंपनी में जहाँ छोटा मुनाफा रहता है 20 करोड़ 15 करोड़, वहाँ पे अगर थोड़े बहुत इन्फ्लेशनरी प्रेशर या फिर कुछ एक्स्ट्रा लॉस वगैरह होते हैं तो कंपनी सीधे प्रॉफिट से जो है तो लॉस में चली जाती है और उसका जो रिएक्शन है वो स्टॉक प्राइस में देखने को मिलता है। तो नो डाउट यहाँ पे रिस्क काफ़ी ज़्यादा रहता है, रिवॉर्ड भी काफ़ी ज़्यादा रहता है, क्योंकि यही प्रॉफिट जब बढ़ते हैं तो 20 से 40 भी बढ़ जाते हैं तो स्टॉक प्राइस जो है तो वहाँ से बहुत ज़्यादा तेज़ी दिखाता है, जिस तरीके से आपने देखे। ऐसे 16 परसेंटेज की जो तेज़ी है ये शायद आपको एशियन पेंट्स में शायद ही कभी देखने को मिलेगी, berger paints में भी शायद ही कभी देखने को मिलेगी, क्योंकि वहाँ पर लिक्विडिटी काफ़ी ज़्यादा है, लार्ज कैप की वो सारी कंपनीज हमें देखने को मिलती हैं। बाकी अगर आप पेंट सेक्टर में एंट्री ले रहे हैं तो कोशिश करिएगा कि लार्ज कैप की एक कंपनी जो हो वो आपके पोर्टफोलियो में ज़रूर रहे और वहाँ पे आपका वेटेज ज़्यादा होना चाहिए। तो साथियों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपके पास इन स्टॉक्स को लेकर के कोई विचार है तो आप चाहें तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं या फिर शेयर कर सकते हैं। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो, यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Do not forget to subscribe our channel. Thanks for watching the video.